नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा ग्यारहवीं का अध्याय एक समुच्चय पढ़ेंगे। पिछले सत्र में हमने समुच्चय के अंदर उपसमुच्चय, घात समुच्चय और सार्वत्रिक समुच्चय पढ़ा था। इस सत्र में हम वेन आरेख, समुच्चयों पर संक्रियाएं, समुच्चयों का पूरक, दो समुच्चय के सम्मिलन और सर्वनिष्ठ पर आधारित व्यवहारिक प्रश्न भी देखेंगे। आइए सबसे पहले देखें वेन आरेख। समुच्चयों के बीच अधिकांश संबंधों को हम आरेखों द्वारा निरूपित कर सकते हैं, जिन्हें हम वेन आरेख कहते हैं। वेन आरेख का नाम अंग्रेज तर्कशास्त्री जॉन वेन के नाम पर रखा गया है। इन आरेखों में आयत और बंद वक्र ज्यादातर वृत्त होते हैं। किसी सार्वत्रिक समुच्चय यानी यूनिवर्सल सेट को हम आयत से और उपसमुच्चयों को वृत्त से दर्शाते हैं, जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हैं। इस चित्र में यह आयत हमारा सार्वत्रिक समुच्चय यू दर्शा रहा है और इसमें आने वाले वृत्त हमारे किसके, यू के उपसमुच्चय ए और बी दर्शा रहे हैं। अब अगर मैं आपसे कहूं कि यू के अंदर कौन-कौन सी संख्याएं आ रही हैं, तो आप जो भी आयत के अंदर संख्याएं आ रही हैं वो हमारे यू समुच्चय के अवयव बन जाएंगे। एक, दो, तीन और सारी संख्याएं दस तक। ठीक, ए समुच्चय के अंदर इस बाहर वाले वृत्त के अंदर आने वाली सारी संख्याएं यानी दो, चार, छह, आठ और दस। तो बी समुच्चय के अवयव क्या बने, देख सकते हैं, चार और छह। ठीक, तो इस प्रकार हमारा ये वेन आरेख हम बना सकते हैं और दर्शा भी सकते हैं अपने अवयवों को और समुच्चयों को। आइए अब आगे देखें समुच्चयों पर संक्रियाएं। हमारे पास कई संक्रियाएं हैं, क्या हैं वे, आइए उन्हें पढ़ते हैं। सबसे पहली समुच्चयों का सम्मिलन, जिसे हम अंग्रेजी में यूनियन ऑफ सेट्स भी कहते हैं। ये हमारा क्या कहता है, मान लीजिए ए और बी हमारे पास कोई भी दो समुच्चय हैं। ए और बी का सम्मिलन यानी यूनियन वह समुच्चय है जिसमें ए के सभी अवयव हैं एवं बी के भी सारे अवयव हैं, परंतु जो उभयनिष्ठ अवयव हैं वो केवल एक बार लिखे जाएंगे।
प्रतीकात्मक रूप में आप देख सकते हैं ए सम्मिलन बी बराबर वह सारे सदस्य जो कि ए में भी हैं या फिर बी में हैं। प्रतीक सम्मिलन का हम इस प्रकार दर्शाते हैं जो कि अक्षर यू जैसा दिख रहा है। अगर मैं आपसे कहूं कि आप इन ए और बी समुच्चय का सम्मिलन निकालिए तो आप क्या निकालेंगे? आपको क्या लेना है? सारे अवयव जो ए में भी आ रहे हों और बी में भी आ रहे हों, यानी एक, दो और तीन। सारे अवयव ले लिए हमने। ध्यान देंगे, दो जो है हमारा वो हमने सिर्फ एक बार लिया है। हम देख सकते हैं जो सारे अवयव जो उभयनिष्ठ अवयव होते हैं वो केवल एक बार ही लिखते हैं। तो हमारा ए सम्मिलन बी क्या बना? समुच्चय जिसमें तीन अवयव हैं, एक, दो और तीन। इसको अगर हम वेन आरेख के रूप में दर्शाएं तो क्या बनेगा? ये हमारा सार्वत्रिक समुच्चय यू, ये दो वृत्त हमारे दो समुच्चय दर्शा रहे हैं ए और बी। जो हमने इन रेखाओं से बना रखा है, यानी ये भाग, ये सारा भाग हमारा क्या दर्शा रहा है? ए सम्मिलन बी। ठीक, आइए अब इस संक्रिया पर हम कुछ गुणधर्म पढ़ें। सबसे पहला गुणधर्म क्रम विनिमय नियम, जिसे हम अंग्रेजी में कम्यूटेटिव लॉ भी कहते हैं। ये क्या कहता है कि हमारा जो क्रम है वो मायने नहीं रखता। मतलब ए सम्मिलन बी करें या बी सम्मिलन ए करें, हमें दोनों सूरतों में बराबर और समान समुच्चय मिलेगा। आइए उदाहरण से देखें। ए और बी, ए सम्मिलन बी अभी हमने देखा एक, दो और तीन आ रहा है। अगर मैं आप बी यूनियन ए यानी बी सम्मिलन ए निकालना चाहें तो क्या मिलेगा? दो और तीन, और इसमें एक और दो, दो हमारे पास पहले ही आ चुका है तो हमें सिर्फ एक लिखना है। देख सकते हैं ए सम्मिलन बी और बी सम्मिलन ए बराबर आ रहा है। आइए अब दूसरे नियम पे चलें। साहचर्य नियम, जिसे हम अंग्रेजी में एसोसिएटिव लॉ भी कहते हैं, वो क्या दर्शा रहा है यहाँ देखेंगे। ए सम्मिलन बी अगर हम पहले कर लें और उसके बाद उत्तर का सम्मिलन हम सी के साथ करें तो वो बराबर होगा किसके? अगर हम सबसे पहले बी का सी के साथ सम्मिलन करें और इस पूरे समुच्चय का सम्मिलन ए के साथ करें, यानी कोष्टक का यहाँ मान्य नहीं रहता। हम कोष्टक कहीं भी लगाएं, हमारा जो उत्तर है वो बराबर यानी समान ही आता है। इसको भी आइए उदाहरण के रूप में इसे देखें। सबसे पहले उल्टे हाथ पे ए यूनियन बी यानी ए सम्मिलन बी 1 2 3 आ रहा था। अब इस समुच्चय को हमने सी के साथ सम्मिलन किया तो ये हमारा बना 1 2 3 4 और 5। ठीक, अब सीधे हाथ पे देखेंगे हमारे पास क्या-क्या दिया हुआ है और क्या-क्या हमें निकालना है। बी सम्मिलन सी निकालेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो बी सम्मिलन सी हमारे पास क्या आया, 1 2 3 4 और 5। इस समुच्चय का ए के साथ सम्मिलन करना है तो हमारे पास समुच्चय आया जिसके अंदर अवयव है 1 2 3 4 और 5। देख सकते हैं उल्टा हाथ और सीधा हाथ बराबर, यानी दोनों का समुच्चय समान आ रहा है। यही हमारी साहचर्य जो नियम है बताता है। आइए अगला नियम देखें। अगला नियम है हमारा तत्समक नियम। ध्यान देंगे, इस ए समुच्चय के अंदर अगर मैं रिक्त समुच्चय का सम्मिलन करूं तो क्या मिलेगा? रिक्त समुच्चय यानी इसमें एक भी अवयव नहीं है, यानी ए समुच्चय में मैं कोई भी अवयव नया नहीं डाल रही हूं। अगर कोई भी नया अवयव नहीं डाल रहे हैं तो यानी हमारे पास उत्तर के अंदर वही पहले वाला समुच्चय यानी समुच्चय ए मिलेगा। तो ए सम्मिलन रिक्त समुच्चय बराबर में समुच्चय ए आता है। अगला वर्ग समनियम, यानी अगर मैं जो समुच्चय ए है उसका सम्मिलन ए से ही करूं, उसी के साथ करूं, तो क्या उत्तर मिलेगा? ए। क्यों? क्योंकि इसमें भी हमारे पास कोई भी नया अवयव नहीं, जो पहले थे वही रहेंगे, तो इसीलिए ए सम्मिलन ए बराबर में ए आ रहा है। आखिर में यू का नियम यानी सार्वत्रिक का नियम, यूनिवर्सल लॉ।
यू सम्मिलन ए, ए हमारा क्या है? उपसमुच्चय है यू का। तो यानी जो ए के सारे अवयव हैं वो यू में भी हैं और हमें सम्मिलन में सारे अवयव लेने होते हैं। तो यानी जो हमारा यू सम्मिलन ए बना वो क्या बना? यू ही बना। क्यों? जो समुच्चय यू है उसके अंदर हमारे पास ए के सारे के सारे समुच्चय के अवयव आ रहे हैं। ठीक, आइए अब अगला संक्रिया पढ़ें, जो अगली हमारी संक्रिया है उसे देखते हैं। अगली संक्रिया यानी जो हमारा ऑपरेशन है वो क्या है? समुच्चयों का सर्वनिष्ठ। इसे हम अंग्रेजी के अंदर इंटरसेक्शन भी कहते हैं। ये हमें बताता है समुच्चय ए और बी का सर्वनिष्ठ उन सभी अवयवों का समुच्चय है जो ए और बी दोनों में उभयनिष्ठ है। यानी ए और बी में जो सारे कॉमन, कॉमन यानी जो दोनों के अंदर अवयव आ रहे हों, अगर हम उन अवयवों का समुच्चय बना लें तो वह समुच्चय हमारा सर्वनिष्ठ समुच्चय कहलाता है। ठीक, किनका? दोनों समुच्चयों का। प्रतीकात्मक रूप में ए सर्वनिष्ठ बी बराबर में समुच्चय सारे उन सदस्यों का जो ए का भी सदस्य है और बी समुच्चय का भी सदस्य है। प्रतीक, इस प्रतीक से हम सर्वनिष्ठ को लिखते हैं जो कि अंग्रेजी शब्द यू के उल्टे के समान आ रहा है। अगर हम उल्टा कर दें तो इस प्रकार दिखेगा। अब इसी पे अगर मैं आपसे कहूं मेरे पास दो समुच्चय हैं, देख सकते हैं ए समुच्चय के अंदर दो अवयव एक और दो, बी समुच्चय के अंदर दो अवयव दो और तीन। अगर मैं आपसे कहूं इन दोनों समुच्चय का सर्वनिष्ठ निकालिए तो क्या आप लिखेंगे? ए सर्वनिष्ठ बी बराबर में दोनों समुच्चय के अंदर कितने अवयव उभयनिष्ठ हैं? केवल एक, और वह अवयव दो है। ठीक, अब आरेख द्वारा अगर हमें इसे दर्शाना हो तो कैसे दर्शाएंगे? देख सकते हैं ये आयत हमारा सार्वत्रिक समुच्चय, दो समुच्चय हमारे पास ए और बी, तो ये दोनों वृत्त एक एक हमारा समुच्चय ए और समुच्चय बी दिखा रहा है। देखेंगे दोनों समुच्चय में हमारे पास कुछ उभयनिष्ठ भाग है। यह उभयनिष्ठ भाग हमारा समुच्चय ए और बी का सर्वनिष्ठ दर्शा रहा है, यानी ए सर्वनिष्ठ बी। यानी अगर मुझे ये दिखाना है ए सर्वनिष्ठ बी जो कि अवयव दो है, तो मैं कहां लिखूंगी इस वेन आरेख में? यहां। ठीक, आइए अब इसके कुछ गुणधर्म देखें। सबसे पहला क्रम विनिमय नियम देख चुके हैं, जिसे हम कम्यूटेटिव लॉ कहते हैं। जिस तरीके से हमने पीछे देखा वैसे ही हम इसमें भी दर्शा सकते हैं। यह कार्य मैं आपके लिए छोड़ती हूँ। दूसरा हमारा नियम साहचर्य नियम, कोष्टक को हम कहीं भी लगाएं उत्तर हमारा समान आएगा। तीसरा तत्समक का नियम, अब इसमें क्या है? ए सर्वनिष्ठ रिक्त समुच्चय, यानी ए अगर हमारा समुच्चय जिसमें दो अवयव एक और दो, इसका सर्वनिष्ठ ले रहे हैं हम रिक्त समुच्चय के साथ। रिक्त समुच्चय में एक भी अवयव नहीं, इसमें दो सम कितने हैं अवयव समुच्चय ए में। कोई अवयव हमारा उभयनिष्ठ हो सकता है? नहीं, कोई भी अवयव ऐसा नहीं है। तो यानी सर्वनिष्ठ क्या निकलेगा हमारा? रिक्त समुच्चय। ठीक, अगला वर्ग सम नियम, वही ए सर्वनिष्ठ ए करें तो क्या आएगा? ए सर्वनिष्ठ ए करेंगे, ए के सारे के सारे अवयव उभयनिष्ठ हो जाएंगे, तो यानी ए सर्वनिष्ठ ए बराबर हमें समुच्चय ए ही मिलेगा। यू का नियम, यू सर्वनिष्ठ ए बराबर में ए आ रहा है। ये क्या है? यू सार्वत्रिक समुच्चय, ए हमारा कोई भी समुच्चय दिया हुआ है जो कि उप समुच्चय है यू का। ध्यान देंगे, मैंने अभी आपको बोला ए जो है उप समुच्चय है यू का, यानी ए के सारे अवयव यू के अंदर आ रहे हैं। जब सारे के सारे अवयव ए के यू में आ रहे हैं, इसका मतलब सारे के सारे जो अवयव ए के हैं वो उभयनिष्ठ अवयव हो गए। तो हमारा यू सर्वनिष्ठ ए क्या मिलेगा, किसके बराबर होगा? समुच्चय ए के बराबर। ठीक, अब आखिरी नियम देखेंगे, ध्यान देंगे, इसके अंदर हमारे पास दोनों संक्रियाएं हमने इसमें इस्तेमाल करी हैं, सम्मिलन भी और सर्वनिष्ठ भी। इस नियम को हम कहते हैं वितरण या बंटन नियम। इसे हम अंग्रेजी में डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ भी कहते हैं। वह क्या बता रहा है? अगर हम बी सम्मिलन सी करें और इसके बाद ए के साथ इसका सर्वनिष्ठ लें तो वो किसके बराबर होगा?
अगर हम ए सर्वनिष्ठ बी और ए सर्वनिष्ठ सी का सम्मिलन लें, इसके बराबर होगा। आइए देखते हैं इसे उदाहरण से। उल्टे हाथ में सबसे पहले लिखेंगे हम बी सम्मिलन सी। तो हमारे पास क्या मिला? एक, दो, तीन, चार और पांच। अब बी सम्मिलन सी का मुझे सर्वनिष्ठ निकालना है ए के साथ। ए के अंदर अवयव एक और दो, ध्यान से देख सकते हैं जो एक और दो अवयव है वह बी सम्मिलन सी में भी है। तो हमारा उत्तर ये समुच्चय आया जिसके अंदर दो अवयव एक और दो। अब सीधे हाथ में देखेंगे, सबसे पहले ए सर्वनिष्ठ बी निकालना है। ए सर्वनिष्ठ बी देख सकते हैं, संख्या दो है जो हमारी उभयनिष्ठ संख्या है, तो ए सर्वनिष्ठ बी बराबर एकल समुच्चय जिसके अंदर दो हमारा अवयव है। अब ए सर्वनिष्ठ सी निकालना है। ए सर्वनिष्ठ सी, इसमें भी एक अवयव आया जो कि उभयनिष्ठ है। अब इन दोनों को हमें सम्मिलन निकालना है, इन दोनों का। तो अगर इन दोनों का हम सम्मिलन निकालते हैं तो हम पाएंगे समुच्चय जिसके अंदर दो अवयव हैं, एक और दो। ध्यान देंगे बच्चों, उल्टा हाथ और सीधे हाथ को जब हम हल कर रहे हैं तो हमारे दोनों बराबर समुच्चय आ रहे हैं। यही हमारी दर्शा रही है नियम, जो हमने हमारा नियम आ रहा है। ठीक, इसे हम वेन आरेख द्वारा भी देख सकते हैं। कैसे, आइए देखें। ये इस चित्र में ये वाला भाग हमारा उल्टे हाथ का भाग दिखा रहा है और ये सीधे हाथ का। ध्यान देंगे उल्टे हाथ पे बी सम्मिलन सी, हमारे पास कितने समुच्चय? तीन समुच्चय। तो ए, बी और सी तीन वृत्त आ गए। बी सम्मिलन सी, तो ये वाला भाग हमारा दर्शा रहा है बी सम्मिलन सी। तो ध्यान देंगे ये वाला भाग आ गया हमारा, ये क्या दर्शा रहा है? ए सर्वनिष्ठ किसके साथ? बी सम्मिलन सी के साथ। ठीक, अब सीधे हाथ पे जाएंगे। सबसे पहले ए सर्वनिष्ठ बी, ए और बी में जो हमारा उभयनिष्ठ भाग है, देख सकते हैं ये हमारा उभयनिष्ठ भाग है। ऐसे ही ए सर्वनिष्ठ सी के अंदर ये वाला हमारा उभयनिष्ठ भाग है। इन दोनों का अब सम्मिलन लेना है, तो ये दोनों ही हम दर्शा देंगे। इस वाले चित्र में आप देख सकते हैं, यही दर्शा दिया। ध्यान से देखें इस वाले चित्र को और ये वाले चित्र को, दोनों समान हैं। आइए अब आगे बढ़ें। अब अगली संक्रिया हमारे पास है समुच्चयों का अंतर। नाम बता रहा है, यानी देखेंगे ए और बी का अंतर उन अवयवों का समुच्चय है जो ए में है किंतु बी में नहीं है। अंतर लिया है तो एक में होंगे, एक में नहीं है। जबकि ए और बी को इसी क्रम में लिया जाए, ध्यान देंगे क्रम शब्द पे, ठीक। प्रतीकात्मक रूप में ए अंतर बी बराबर में वह सारे सदस्य जो ए समुच्चय के तो सदस्य हैं परंतु बी समुच्चय के सदस्य नहीं हैं। ध्यान देंगे, अगर मैं आपसे ए अंतर बी निकालने को कहूं, ए समुच्चय आपको मैंने दिया हुआ है समुच्चय जिसके अंदर दो अवयव एक और दो, बी समुच्चय इसमें भी दो अवयव दो और तीन। तो आप क्या निकालेंगे? ए अंतर बी बराबर में कितना आया? ए में जो भी बी के अवयव हैं वो हटा देंगे। देखेंगे दो बी का अवयव है तो ए अंतर बी हमारा केवल एकल समुच्चय हुआ जिसके अंदर एक हमारा अवयव है। ऐसे ही अगर मैं आपसे कहूं बी अंतर ए निकालें तो आप क्या निकालेंगे? आप बी समुच्चय में से ए के सारे अवयव हटा देंगे, तो वही क्या आया? तीन। ठीक, यही निकालेंगे, ये उत्तर आया। बच्चों ध्यान देंगे, यहाँ ए अंतर बी और बी अंतर ए दोनों अलग-अलग आ रही हैं, यानी अगर मैं ए और बी का क्रम बदल दूं तो उत्तर भी अलग हो रहा है। इसीलिए ध्यान देंगे, हमने क्रम पे आपको ध्यान देने के लिए कहा था। ठीक, इससे हमें ये पता चलता है ए अंतर बी, बी अंतर ए के बराबर नहीं होता, हमेशा नहीं होता, कभी-कभी सूरतों में आ सकता है। अगर हम वेन आरेख के रूप में इसके देखें तो कौन सा भाग हमारा अंतर दर्शा रहा है देखेंगे। ये हमारा जो आयत है, सार्वत्रिक समुच्चय, दो समुच्चय हैं ए और बी, तो ये ए और बी दर्शा रहे हैं दो वृत्त। ध्यान देंगे, ये जो उभयनिष्ठ भाग था वह क्या था? ए सर्वनिष्ठ बी। इस पूरे समुच्चय में से अगर मैं उभयनिष्ठ भाग हटा दूं, ठीक, यानी ये वाला भाग उभयनिष्ठ भाग हटा दूं, तो जो बचता है मेरे पास वह अंतर दर्शा रहा है, यानी ए अंतर बी। और इसी प्रकार दूसरा वाला भाग बी अंतर ए, बी में से यानी बी समुच्चय में से मैंने सारे उभयनिष्ठ भाग हटा दिया। ठीक, आइए अब आगे बढ़े। अगला हम देखेंगे समुच्चय का पूरक, जिसे हम अंग्रेजी में कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट भी कहते हैं। इसमें क्या बता रहे हैं, मान लीजिए हमारे पास यू एक सार्वत्रिक समुच्चय है यानी यूनिवर्सल सेट है, और ए यू का एक उपसमुच्चय है। तो ए का जो पूरक होता है वह उन अवयवों का समुच्चय होता है जो यू का तो अवयव है परंतु ए का अवयव नहीं है, बिल्कुल ही अंतर की तरह। यानी मुझे क्या करना है, यू अंतर ए निकालना है। ठीक, देख सकते हैं आप, प्रतीक के रूप में हम ए के ऊपर छोटा सा ये जो डैश लगाते हैं ये हमारा ए का पूरक दर्शा रहा है। प्रतीकात्मक रूप में ए का पूरक बराबर वह सारी संख्याएं यानी वह सारे सदस्य जो समुच्चय यू का सदस्य हैं पर समुच्चय ए के सदस्य नहीं। उदाहरण ले लेते हैं। उदाहरण में आपको कहूं, मुझे इस ए समुच्चय का पूरक निकालिए, सार्वत्रिक समुच्चय मैंने आपको दिया हुआ है, तो आप क्या निकालेंगे? तो हमारे पास कौन-कौन सी संख्याएं आई? तीन, चार, पाँच और छह। ठीक, एक और दो हमने इसलिए नहीं ली क्योंकि एक और दो हमारी समुच्चय ए में आ रही हैं, हमारी संख्याएं समुच्चय ए में नहीं आनी चाहिए। तो पूरक ए क्या बना? समुच्चय तीन, चार, जिसके अवयव हैं तीन, चार, पाँच और छह। ठीक, आइए इसे अगर मैं आपको दर्शाने के लिए कहूं तो आप कैसे दर्शाएंगे? ये हमारा सार्वत्रिक समुच्चय, ये हमारा समुच्चय ए, ये हो गया एक और दो, और इसका पूरक निकाला है तो पूरक हमारा हो गया तीन, चार, पाँच और छह, यहीं कहीं आएगा। तो ये जो भाग है इस वृत्त के भार वाला पर आयत के अंदर वाला, ये हमें दर्शा रहा है किसका पूरक? ए का पूरक। ठीक, आइए अब पूरक के कुछ गुणधर्म देखें। सबसे पहले पूरक नियम। पूरक नियम हमें क्या बता रहा है? समुच्चय ए का उसी के पूरक के साथ अगर मैं सम्मिलन करूं तो हमें पूरा का पूरा सार्वत्रिक समुच्चय मिलेगा। वहीं अगर समुच्चय ए का उसके पूरक के साथ सर्वनिष्ठ लूं तो मुझे एक रिक्त समुच्चय मिलेगा। आसान है, देख सकते हैं इन दोनों में कोई भी हमारा उभयनिष्ठ भाग नहीं है, इसीलिए सम्मिलन करने पर पूरा का पूरा सार्वत्रिक समुच्चय मिल रहा है और उभयनिष्ठ कुछ भी नहीं है, इसीलिए कोई भी अवयव उभयनिष्ठ नहीं है। तो सर्वनिष्ठ ए का उसी के पूरक के साथ हमें एक रिक्त समुच्चय मिल रहा है। अगले नियम डी मॉर्गन का नियम, ये क्या बता रहा है? ए सम्मिलन बी का पूरक हमारा किसके बराबर है? अगर मैं पूरक ए और पूरक बी का सर्वनिष्ठ निकालूं। इसी प्रकार ए सर्वनिष्ठ बी का जो पूरक है वो किसके बराबर है? पूरक ए और पूरक बी के सम्मिलन के बराबर। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। इन दोनों में सबसे पहला देखेंगे, दूसरा आप स्वयं करेंगे। सबसे पहले ए सम्मिलन बी समुच्चय जिसमें तीन अवयव एक, दो और तीन, इसका अगर मैं पूरक निकालूं तो आप क्या निकालेंगे? सार्वत्रिक समुच्चय देख सकते हैं, यू से दिया हुआ है हमें, इसमें छह संख्याएं हैं। तो ए सम्मिलन बी का पूरक क्या हो गया? चार, पांच और छह, यानी समुच्चय जिसके अंदर तीन अवयव और वे कौन सी संख्याएं हैं? चार, पांच और छह। अब सीधे हाथ पे देखेंगे, सीधे हाथ में सबसे पहले ए का पूरक, ए का पूरक क्या है? तीन, चार, पांच, छह, ये आएंगे, ये होंगे हमारे सदस्य ए के पूरक के। ऐसे ही बी का पूरक निकालने पर हम देखेंगे एक, चार, पाँच और छह, ये हमारे सदस्य बन रही हैं बी के पूरक के। अब इन दोनों समुच्चयों का हमें क्या निकालना है? सर्वनिष्ठ। तो ए पूरक सर्वनिष्ठ, बी का पूरक, ये तीन अवयव हमारे उभयनिष्ठ अवयव हैं। संख्याएं जो हमारी उभयनिष्ठ हैं दोनों में आ रही हैं, तो ये हमारा सर्वनिष्ठ हो गया। तो ए पूरक बी पूरक का जो सर्वनिष्ठ है वह समुच्चय है जिसमें तीन अवयव हैं, चार, पाँच और छह। ध्यान देंगे, उल्टा हाथ और सीधे हाथ पे हमें दोनों में समान समुच्चय मिल रही है। ये हमारा डी मॉर्गन का नियम दर्शा रहा है। इसी प्रकार आप दूसरा भी देख सकते हैं। अब हम देखेंगे द्विपूरक नियम। ये क्या दर्शा रहा है? अगर मैं ए पूरक का दोबारा से पूरक निकालूं तो वह ए ही आएगा, यानी जो ए समुच्चय लिया है उसका पूरक निकालने पहले और फिर उस पूरक का फिर से पूरक निकालें तो वह पहले वाला जो हमने समुच्चय लिया है वह ही आएगा। आइए अब आखिरी देखें, बड़ा सरल है। हमारा रिक्त समुच्चय का अगर मैं पूरक निकालूं तो वह पूरा का पूरा सार्वत्रिक समुच्चय है, और सार्वत्रिक समुच्चय का अगर मैं पूरक निकालूं तो हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा, कोई भी अवयव नहीं होगा, तो वो हमारा रिक्त समुच्चय दर्शा रहा है। ठीक, आइए अब आगे बढ़ें। ये बिंदुओं पे आप ध्यान देंगे। यदि अगर हमारे पास दो समुच्चय हैं ए और बी, बी उपसमुच्चय है ए का, तो ए सम्मिलन बी ए के बराबर। ऐसे ही बी उपसमुच्चय है ए का, तो ए सर्वनिष्ठ भी बी के बराबर होगा। तीसरा बिंदु क्या कह रहा है? यदि ए सार्वत्रिक समुच्चय यू का एक उपसमुच्चय है, ठीक, तो इसका जो पूरक होगा वह भी समुच्चय यू का उपसमुच्चय होगा। इस बिंदु पे देंगे ध्यान। यदि ए और बी दो समुच्चय हैं और इन दोनों का सर्वनिष्ठ निकालें तो वह एक रिक्त समुच्चय आ रहा है। ऐसे समुच्चयों को एक हम खास नाम देते हैं और इन समुच्चयों को हम असंयुक्त समुच्चय कहते हैं, जिसे हम अंग्रेजी में डिसजॉइंट सेट्स के नाम से भी जानते हैं। तो ध्यान देंगे, आप देखेंगे इस वेन आरेख के अंदर ये ए समुच्चय, ये बी समुच्चय है। ये उभयनिष्ठ भाग हमारा ए सर्वनिष्ठ बी दर्शा रहा था, यह ए अंतर बी और ये वाला भाग बी अंतर ए। इन तीनों भागों को अगर मैं अलग-अलग लूं तो इनमें कोई भी उभयनिष्ठ भाग नहीं है। वही हमारा आखिरी बिंदु हमें दर्शा रहा है। समुच्चय ए अंतर बी, ए सर्वनिष्ठ बी और बी अंतर ए परस्पर असंयुक्त होते हैं। यानी मैं किन किसी भी दो समुच्चय को उठा लूं तो उनका सर्वनिष्ठ हमेशा क्या मिलेगा? रिक्त समुच्चय मिलेगा। ठीक, क्योंकि उन दोनों में कोई भी उभयनिष्ठ भाग नहीं है, उभयनिष्ठ अवयव नहीं मिलेगा। यही हमारा यहाँ दर्शा रहा है। आइए अब कुछ खास सूत्र देखें। इसके अंदर आप देख सकते हैं ए सम्मिलन बी के अंदर जितने भी अवयवों की संख्याएं हैं वह किसके बराबर है? ए समुच्चय के अंदर अवयवों की संख्या जमा बी समुच्चय के अंदर अवयवों की संख्या घटा ए और बी के जो सर्वनिष्ठ है उसमें अवयवों की संख्या। अब इसी प्रकार हमारे पास अगला सूत्र, जब हमारे पास तीन समुच्चय हैं। ठीक, आइए अब इनके ऊपर हम कुछ व्यवहारिक प्रश्न देखें। सबसे पहले यदि x और y दो ऐसे समुच्चय हैं जिसके अंदर x सम्मिलन y में 50 अवयव हैं, x में अवयव 28 हैं और y में अवयव 32 हैं, तो हमें क्या निकालने हैं? हमें x सर्वनिष्ठ y के अंदर कितने अवयव हैं वह देखने हैं। तो पहले लिख लेते हैं हमारे पास प्रश्न में क्या-क्या दिया हुआ है। X सम्मिलन y के अंदर अवयवों की संख्या 50, समुच्चय के x के अंदर सदस्यों की संख्या 28 और ऐसे ही समुच्चय y के अंदर अवयवों की संख्या 32। अभी हमने सूत्र पढ़ा, सूत्र हमें क्या बता रहा है, ध्यान देंगे। ये हमारा सूत्र बता रहा है। अब इस सूत्र में अगर हम ये सारे मान भर दें तो हमें x सर्वनिष्ठ y के अंदर इस समुच्चय के अंदर जितने अवयवों की संख्या है वो हमें प्राप्त हो जाएगी। देखेंगे हमारे पास क्या मिला इसे हल करके? आप देखेंगे x सर्वनिष्ठ y समुच्चय के अंदर अवयवों की संख्या बराबर है 60 में से 50 घटाएंगे, कितने मिले? 10। यानी x सर्वनिष्ठ y के अंदर कितनी संख्या है अवयवों की? 10। इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। ठीक, आइए एक और प्रश्न लें। इस प्रश्न में क्या बता रहा है? एक बाजार अनुसंधान समूह ने 1000 उपभोक्ताओं का सर्वेक्षण किया, यानी सर्वे किया और सूचित किया 720 उपभोक्ताओं ने उत्पाद ए और 450 उपभोक्ताओं ने उत्पाद बी को पसंद किया। हमें निकालना क्या है? दोनों उत्पादों को पसंद करने वाले उपभोक्ताओं की न्यूनतम संख्या ज्ञात करनी है। ठीक, प्रश्न समझ में आया होगा। आइए अब इसका हल देखें। मान लीजिए यू सर्वेक्षण उपभोक्ताओं का समुच्चय है, एस उन उपभोक्ताओं का समुच्चय है जिन्होंने उत्पाद ए को पसंद किया है और टी उन उपभोक्ताओं का समुच्चय है जिन्होंने उत्पाद बी को पसंद किया है। तो प्रश्न के अनुसार समुच्चय यू के अंदर अवयवों की संख्या 1000 है, समुच्चय एस में अवयवों की संख्या 720 और समुच्चय टी में अवयवों की संख्या 450। जो हमारे पास दिया हुआ सूत्र है इसमें अगर हम डालें और हल करने के बाद हम देखेंगे हमारे पास आता है 1170 घटाएंगे कौन से अवयवों की संख्या जो एस और टी के सर्वनिष्ठ में आ रही है। ध्यान देंगे ये किसके बराबर है, एस सम्मिलन टी समुच्चय के अंदर अवयवों के आने वाली संख्या, वह सारे अवयवों की संख्या। देखेंगे एस सम्मिलन टी के अंदर सारे अवयवों की संख्या अधिकतम होगी जब इन दोनों में यानी एस और टी के सर्वनिष्ठ में जो अवयवों की संख्या है वो कम होगी। हमारे पास क्या दिया हुआ है, कितने उपभोक्ताओं का हमने सर्वेक्षण किया, वे क्या है, 1000। यानी एस सम्मिलन टी के अंदर आने वाले जो सारे के सारे अवयव हैं वे अधिकतम कितना मान ले सकते हैं, 1000 मान ले सकते हैं। इससे हमें क्या पता चला, इस व्यंजक को अगर हम हल करेंगे तो इसकी संख्या हमारी किसके संख्या से कम या फिर बराबर होगी? हजार। और हल करने पर हम पाएंगे S सर्वनिष्ठ T समुच्चय यानी S और T में जो क्या आ रहे हैं, उभयनिष्ठ अवयव आ रहे हैं, उनकी संख्या क्या है? 170 से बड़ी है या फिर उसके बराबर। अब ध्यान देंगे S और T क्या है? उपभोक्ताओं का समुच्चय जिन्हें दोनों उत्पाद A और B पसंद है। अतः हमारा हल क्या हुआ? दोनों उत्पादों को पसंद करने वाले उपभोक्ताओं की न्यूनतम संख्या देखेंगे, न्यूनतम संख्या 170 है। ठीक, तो बच्चों आज के इस सत्र में हमने पैन आरेख पढ़ा, समुच्चयों की संक्रियाएं, समुच्चयों का पूरक एवं कुछ व्यवहारिक प्रश्न भी देखे। आशा करते हैं इस सत्र में आपको आनंद आया होगा और समझ आया होगा। धन्यवाद।